Jai Hind Dosto, स्वागत है आप सबका Sleepy Classes के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज है First January, तो First January को दो रेलेवेंट एडिटोरियल्स मेरे को लगे जिसकी आज हम डिस्कशन करेंगे, एक Indian Express में से और एक The Hindu में से। तो इन दोनों की हम चर्चा करेंगे और दोस्तों इनके साथ इन एडिटोरियल्स के एंड में इनके क्वेश्चंस भी होंगे, तो क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं जिसका आंसर इजीली आपको एडिटोरियल में से ही मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अपनी डिस्कशन को शुरू करते हैं। पहला editorial, drop the IAS cadre rules amendments, ये The Hindu में आज आया है। देखिए अभी रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ अमेंडमेंट्स करी हैं जो IAS कैडर रूल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे थोड़ा एक बहुत ही सेंसिटिव सा मुद्दा हो गया क्योंकि यहाँ पे कंफ्लिक्ट अराइज हो रहा है बिटवीन the state governments, खास करके अगर ऑपोजिशन पार्टी रूल स्टेट गवर्नमेंट्स की बात करें कि अब सेंट्रल गवर्नमेंट ये कह रही है कि जी हमको अगर डेपुटेशन के लिए सेंट्रल का, अगर देखिए obviously IAS officer IPS officers वो सेंट्रल डेपुटेशन पे जा सकते हैं बशर्ते उनकी अगर अपनी खुद की इच्छा हो। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो नया डायरेक्टिव आया है इससे बड़ी कंट्रोवर्सी रेज अप हुई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कह रहा है कि जब हम चाहेंगे, अगर हम किसी IAS ऑफिसर को या किसी आईपीएस ऑफिसर को जो कि किसी भी स्टेट गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं उनको अगर हम बुलाना चाहें डेपुटेशन में तो वो आ सकते हैं, उनको आना ही पड़ेगा। स्टेट गवर्नमेंट्स को अपने IAS और आईपीएस ऑफिसर्स को रिलीज करना ही पड़ेगा जब सेंट्रल गवर्नमेंट कोई ऐसी पर्टिकुलर सिचुएशन में डिमांड करेगी। अब देखिए, अब दो बातें यहां पे समझने वाली हैं। एक, जो ऑल इंडिया सर्विसेज है वो हमारा फेडरल फीचर में नहीं आता। अगर आपने पॉलिटी पढ़ी है तो पॉलिटी में आपने पढ़ा होगा कि हमारे कुछ फेडरल फीचर्स होते हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल हम बात करें रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, सुप्रीमेसी ऑफ जुडिशरी की बात करें, तो ये हमारे फेडरल फीचर्स में से आ जाते हैं। जो ऑल इंडिया सर्विसेज है ना, ऑल इंडिया सर्विसेज हमारे यूनिटरी फीचर्स में आते हैं। अब आप जानते हैं कि ऑल इंडिया सर्विसेज में रिक्रूटमेंट तो UPSC करता है, IAS, IPS, foreign services etcetera जो भी सर्विस एलोकेट होती है। लेकिन as an IAS officer, as an IPS officer आप काम कहाँ करने जाते हैं, आप, आप, आपको स्टेट कार्डर अलॉट होता है। तो ये सिस्टम बहुत टाइम से चलता आ रहा है, बट जो ऑल इंडिया सर्विसेज हैं वो फेडरल फीचर में नहीं आते हैं, ठीक है, तो ये यूनिटरी फीचर में आती हैं। अब अगर हम बात करें ऑल इंडिया सर्विसेज की, तो अगर हम बात करें सरदार पटेल की, तो सरदार पटेल जो कि ऑल इंडिया सर्विसेज को steel frame of the country भी कहते थे, तो आइए जानते हैं उनके क्या व्यूज थे ऑल इंडिया सर्विसेज को लेके। ऑल इंडिया सर्विसेज जिनके जो मेंबर्स हैं recruited and appointed by the central government and allotted to various state, state cadres मिलते हैं उनको, वो दोनों स्टेट को भी और सेंटर को भी सर्व करते हैं अपने करियर में। अब देखिए, अब जो डेपुटेशन पे जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, अगर मान लीजिए आप पंजाब कार्डर में एलोकेट होते हैं, हरियाणा कार्डर में, कर्नाटका कार्डर में, कोई भी स्टेट कार्डर में, तो कुछ साल सर्विस करने के बाद आप अगर चाहें तो आप डेपुटेशन के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट में भी जा सकते हैं, किसी मिनिस्ट्री में भी जा सकते हैं, होम मिनिस्ट्री हो, हेल्थ मिनिस्ट्री हो, एजुकेशन मिनिस्ट्री हो, एटसेट्रा एटसेट्रा। नाउ तो इस अब यहां पे ये बात हमको समझ आती है कि ऑल इंडिया सर्विसेज हैं, लेकिन जो IAS ऑफिसर्स हैं वो दोनों सेंटर और स्टेट दोनों में ही काम कर सकते हैं, ये नहीं कि सिर्फ उनको स्टेट गवर्नमेंट में ही काम करना है। Now Sardar Patel considered all India services as very essential.
To knit the administrative framework for a vast and diverse country. देखिए अब जब हम आज़ाद होते तो बहुत सारे चैलेंजेस थे, ठीक है, तो सरदार पटेल जो हमारे पहले होम मिनिस्टर भी थे, तो बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने पड़े इंडिया को। तो उनका जो रिलायंस था, उनका जो भरोसा था सिविल सर्विसेज के ऊपर बहुत ज़्यादा था, ठीक है। तो उनका ये भी मानना था कि देखिए अगर हमने एकता बनाए रखनी है, अगर हमने यूनिटी बनाए रखनी है इंडिया में, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जो IAS ऑफिसर्स हैं, जो आईपीएस ऑफिसर्स हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज के जो ऑफिसर हैं, वो अपनी इंडिपेंडेंस, हमेशा उनकी इंडिपेंडेंस रहे और वो विदाउट एनी फेयर या विदाउट एनी फेवर जो भी वो बात कहना चाहते हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं, वो एफिशिएंटली कह सके ताकि उनके काम में अड़चन ना आए। तो ये भरोसा जो है सरदार पटेल ने ऑल इंडिया सर्विसेज पे जताया था। आज 2021 में क्या यही भरोसा सेंट्रल गवर्नमेंट या state government all India services के ऑफिसर्स पे जता रही है, या ऑल इंडिया सर्विसेज ऑफिसर्स को यूज किया जा रहा है between the tussle between central government and the state governments, खास करके जो ऑपोजिशन रूल पार्टीज हैं ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट्स। इस बात को हम समझते हैं। तो कुछ कन्वेंशंस की बात करें तो all India service officers they are made available for central deputation. एक कंसल्टेटिव प्रोसेस होता है जहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट भी, स्टेट गवर्नमेंट भी और जो पर्टिकुलर ऑफिसर है जो कि डेपुटेशन पे जाना चाहता है, तो ये कंसल्टेटिव मैकेनिज्म होता है। तो ऐसा कभी भी नहीं हुआ पहले के भी किसी ऑफिसर को धक्के से सेंट्रल डेपुटेशन पे जाना पड़े। अगर उसकी मर्जी नहीं है तो वो सेंट्रल डेपुटेशन पे नहीं जाएगा। After all at the end तो उसका कॉल है, अगर वो जाना ही नहीं चाहता तो why would he go. Every year state prepare करती है एक ऑफर लिस्ट, एक proposal list of the list of the officers जो कि विलिंग है, जिन्होंने खुद अपनी मर्जी से सेंट्रल डेपुटेशन पे काम करने की अपनी परमिशन दी है, without arbitrarily withholding any names. तो स्टेट अगर मान लीजिए कि अगर 10 अफसर हैं, ठीक है, तो वो कहते हैं कि जी हमने, मान लीजिए वेस्ट बंगाल की बात करें, किसी भी स्टेट की बात करें, तो वो अपनी इच्छा प्रकट करते हैं कि जी हम सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करना चाहते हैं, सेंट्रल मिनिस्ट्रीज में काम करना चाहते हैं, हमने 12-15 साल यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट में काम कर लिया, अब हम सेंट्रल गवर्नमेंट में जाना चाहते हैं, तो वो जा सकते हैं। तो अब जो स्टेट गवर्नमेंट है, फॉर एग्जाम्पल वेस्ट बंगाल की बात करें, वो जो 10-12 ऑफिसर्स की लिस्ट होगी वो सामने रखेंगे, तो उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट की मर्जी है कि वो किसको बुलाना चाहें। बट जरूरी बात यह है कि जो ऑफिसर्स होंगे ये विलिंग होंगे काम करने के लिए, इनकी मर्जी के बगैर नहीं कुछ काम हो रहा, ठीक है। These states would relieve the officers which will be picked up by the center at the earliest. तो ये तो कन्वेंशन, ये तो तौर तरीका अभी तक चलता आ रहा है। अब अभी जो कंफ्लिक्ट आ रहा है over the all India services, उसकी बात करें, देखिए पिछले साल की बात है, मई 2021 की बात करें, चलो वेस्ट बंगाल का जो चुनाव हुआ था उसमें तृणमूल कांग्रेस पार्टी जीत गई थी, लेकिन this is not a hidden fact कि सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में, खास करके अगर हम रूलिंग पार्टी की बात करें और टीएमसी की बात करें, उनके बीच में काफी कंफ्लिक्ट चल रहा था। अब यहाँ पे बीच में IAS अफसर जो है वो बीच में रगड़े जाते हैं, ठीक है ना। अब हुआ क्या था कि जो वेस्ट बंगाल के चीफ सेक्रेटरी थे अलपन बंदोपाध्याय, उनका एक ही दिन रह गया था सर्विस का, यानी कि उनकी रिटायरमेंट होने वाली थी, मई 31 को उनकी रिटायरमेंट होनी थी, और एक ही दिन पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑर्डर इशू किया कि भाई उनको सेंट्रल डेपुटेशन पे बुलाया जाए।
अब देखिए, अब पॉलिटिक्स के चक्कर में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के तू तू मैं के चक्कर में, पॉलिटिक्स के चक्कर में एंड में कौन सफर करता है? IAS ऑफिसर या आईपीएस ऑफिसर सफर करता है। अब उसने तो नौकरी करनी है IAS ऑफिसर ने, आईपीएस ऑफिसर ने, अब उसको जो मैंडेट मिला गया है, ठीक है, तो वो वहीं पे काम करेगा, ठीक है। Now some states used to vindictively withhold the names Some states used to vindictively withhold the names of some of the officers who had opted for central deputation. यानी कि ये भी अब यहाँ पे देखा जा रहा है कि जिस, जैसे मान लीजिए कुछ अफसर्स, कुछ ऑफिसर्स ने बोला है कि भाई हम सेंट्रल डेपुटेशन पे जाना चाहते हैं, अपनी मर्जी, अपनी विलिंगनेस दिखाई है, लेकिन कई बार ऐसा भी किस्सा सामने आया कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो रेडी नहीं होते अपने ऑफिसर्स को रिलीज करने के लिए कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट में जा सके डेपुटेशन के लिए। अब हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने चार अमेंडमेंट्स प्रपोज करे हैं to the rule six clause one of the IAS cadre rules 1954। जो एग्जिस्टिंग रूल है वो ये कहता है दैट कोई कार्डर ऑफिसर है, पंजाब कार्डर हो, हरियाणा हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, whatever cadre it is, एगमुट cadre हो, may be deputed to the central government only only with the concurrence of the state governments concerned. देखिए, अब कंसल्टेटिव मैकेनिज्म की बात करी थी कि यानी अगर कोई अफसर, पहली बात तो वो अपनी, देखिए अपनी विलिंगनेस देता है कि जी हाँ जी मैंने जाना है डेपुटेशन पे, उसके बाद ऐसे नहीं कि सिर्फ उसने बोल दिया तो उसको भेज देंगे वहां पे। ये पूरा एक मैकेनिज्म है जहां पे स्टेट गवर्नमेंट्स की भी एक, उनका भी एनालिसिस लिया जाता है, उनका भी व्यू पॉइंट लिया जाता है, उनसे भी कंसल्ट किया जाता है। लेकिन अगर कल को स्टेट गवर्नमेंट बोले कि जी हम अपने अफसर को नहीं भेजना चाहते सेंट्रल गवर्नमेंट में, कोई डिस्प्यूट आ जाए, कोई डिसएग्रीमेंट आ जाए, तो जो मैटर है दैट जो फाइनल से होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट का ही होगा। तो ये बात तो एग्जिस्टिंग रूल में बहुत क्लियरली स्टेटेड है। अब क्या क्या कंसर्न्स आए हैं, मेनली दो कंसर्न्स यहां पे इस आर्टिकल में रेस करे गए हैं जो प्रपोज्ड अमेंडमेंट्स करी हैं IAS कैडर के रूल्स में। One is the new provision making it very mandatory for the state government to provide a certain fixed number of IAS officers every year. अब देखिए, पहले तो क्या था कि पहले था कि भाई IAS ऑफिसर्स की अपनी मर्जी थी, उनसे पूछा जाता था। अब अगर किसी स्टेट गवर्नमेंट में पांच छह IAS ऑफिसर्स हैं, वो कहते हैं कि जी हम सेंट्रल गवर्नमेंट में जाना चाहते हैं, हमारी खुद की मर्जी है, तो वो एक ऐ, वो ऐसे बात थी। अब हर साल तो ये तो फिर धक्का हो गया ना। अब अगर कोई विलिंग नहीं भी होगा तो उसका नाम भी स्टेट गवर्नमेंट को लिस्ट में शामिल करना पड़ेगा। और स्टेट गवर्नमेंट ये कह रहे हैं कि जी हम अपने इतने काबिल ऑफिसरों को क्यों दें आपके पास, कि भी वो जब यहाँ पे काम कर ही रहे हैं तो आपके पास क्या, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट खास करके वेस्ट बंगाल की बात करें, वो सेंट्रल गवर्नमेंट को ये कह रहे हैं कि IAS की कमी हो गई है क्या, कि आप वहां पे IAS ऑफिसर्स की कमी है सेंट्रल गवर्नमेंट में जो आप स्टेट गवर्नमेंट से मांग रहे हैं ना। अब इससे क्या होगा, इस प्रपोज चेंज से, देखिए ये जो व्यू इस आर्टिकल में आया मैं वही बयान कर रहा हूं कि अपना पर्सनल बायस नहीं है, ठीक है। This will compel a state government, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को मजबूरन ऑफर करने पड़ेंगे IAS officers for the central deputation, बेशक वो ऑफिसर्स खुद अपनी मर्जी से ना भी जाना चाहते हो डेपुटेशन पे। दूसरी बात, जो दूसरा कंसर्न है, is the provision that requires the state government to release such officers whose services may be sought by the central government in specific situations. तो यहां पे आपका एग्जांपल आ जाता है जो अलप्पन बंदोपाध्याय का, जो पिछले साल मई 2021 में हुआ था इंसिडेंट, जो चीफ सेक्रेटरी थे वेस्ट बंगाल के, तो अपनी रिटायरमेंट से एक ही दिन पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनको बुलाया डेपुटेशन के लिए सेंट्रल सेंट्रल मिनिस्ट्री में। तो अब ये स्पेसिफिक सिचुएशंस कौन सी होंगी, who will decide the specific situation, what are the so called specific situations, तो इस बात की क्लैरिटी नहीं है। तो state government they have a justified apprehension, उनका जो डर है, जो फियर है, वो बहुत जस्टिफाइड है कि ये जो प्रोविजन है ये पॉलिटिकल वेंडेटा के लिए मिसयूज किया जा सकता है, खास करके अगर रूलिंग पार्टी सेंटर में कोई और है और ऑपोजिशन पार्टी स्टेट्स में कोई और है, ठीक है। तो अगर हम आज के टाइम पे बात करें, जैसे वेस्ट बंगाल में बीजेपी वर्सेस टीएमसी कंफ्लिक्ट है, तो ये पॉलिटिकल तू तू मैं मैं ये इसमें नहीं आनी चाहिए। आफ्टर ऑल सरदार पटेल ने ये स्टील फ्रेम नहीं इनवाइसेज किया था इंडिपेंडेंट इंडिया का कि यहाँ पे पॉलिटिक्स बीच में आएगी ऑल इंडिया सर्विसेज में। तो क्या बात करी थी शुरू में, ऑल इंडिया सर्विसेज इंश्योर कर सकते हैं यूनिटी ऑफ इंडिया बकायदा, अगर वो अपना फ्रीडम, अपनी वो इंडिपेंडेंस, अपना फ्रीडम ऑफ माइंड, अपना जो है जो भी उनको कहना चाहते हैं, जो भी वो काम करना चाहते हैं, वो without any fear, without any favour वो कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन कंफ्लिक्ट आ रहा है। लॉन्ग टर्म डैमेज की बात करें, अगर ऐसा रहा, अगर ये मैंडेट, हालांकि चलो अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये ऑर्डर दिया है और सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि 25 जनवरी तक का टाइम आपको दे रहे हैं, आप 25 जनवरी तक बताइए कि आपका क्या, सभी स्टेट गवर्नमेंट्स को कि आपका क्या क्या व्यू है इसको लेके। लेकिन अगर ऐसा अगर हुआ, अगर ये नॉर्म ही बन गया, तो आगे जाके जो स्टेट गवर्नमेंट होंगे, स्टेट गवर्नमेंट्स अपने अपने स्टेट्स में ज्यादा स्टेट सिविल सर्विसेज ऑफिसर्स को हायर करना शुरू कर देंगे, ठीक है। जो प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज होता है, पीसीएस का जो होता है, तो उसमें क्या होगा कि जो IAS ऑफिसर्स है उनकी रेलेवेंस को कम, उनकी रेलेवेंस रहेगी नहीं स्टेट गवर्नमेंट्स में। तो जो जो चार्म है, जो इतना बड़ा चार्म है IAS काडर के साथ associated, now IAS will lose its sheen, its charm, and the best and the brightest candidates they will no longer opt for the IAS. क्योंकि अगर स्टेट गवर्नमेंट्स में IAS ऑफिसर्स का जो अगर एलोकेशन है वो कम होना शुरू हो जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट्स कहेंगे यार कि अगर आपने हमारे IAS ऑफिसर सेंट्रल डेपुटेशन पे ही बुलाने हैं आठ साल बाद, दस साल बाद, बारह साल बाद, तो इससे बेहतर है कि हम IAS ऑफिसर्स की जो हम जो हम लेते हैं, जो हम इंडक्ट करते हैं अपने गवर्नमेंट में, वो कम करें, उससे ज्यादा हम स्टेट सिविल सर्विस ऑफिसर्स को रिक्रूट करें, ठीक है। तो ये एक लॉन्ग टर्म डैमेज हो सकता है to the institution of the Indian Administrative Service. Now what is the way forward? Now यहां पे बड़ी अच्छी बात करी गई है, in the words of the late justice Nani Palkhivala, the centre would have no moral authority to govern unless it displays a sense of justice and fairness towards the states. तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी बहुत जरूरी है। और एक और बात यहां पे कोट करी गई है, जो लैंडमार्क जजमेंट थी S R Bommai versus Union of India, उसमें यह कहा गया था कि जो स्टेट्स है ना, they are not the satellites, they are not the agents of the centre. ठीक है, हम पूरा फेडरल नहीं है, ठीक है, हम क्वाजी फेडरल है, लेकिन हम यूनिटरी भी नहीं है। तो स्टेट्स अपने डोमेन में, अपने दायरे में, they have the full right to perform their independent constitutional rights. तो they also, states also play a very important role as far as the political, <coughs> social, educational, cultural life of the people are concerned. तो स्टेट्स की भी जो इंपॉर्टेंस है, सिग्निफिकेंस है, वो उतनी ही है जितनी सेंट्रल गवर्नमेंट की है। तो ये बात इस आर्टिकल में करी गई है। क्वेश्चन क्या बनता है? The vision envisaged by Sardar Patel for the steel frame of India seems to be blurred amidst the ongoing center state conflicts. Elaborate. चलिए अगला आर्टिकल, ये लास्ट आर्टिकल आज का रहेगा। अच्छा आर्टिकल मेरे को लगा इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड है। एट स्टेक इन यूक्रेन।
अब इसमें क्या बात करी जा रही है? अब यहाँ पे बात करी जा रही है, चलिए यूक्रेन का, अब देखिए यूक्रेन में इन्वेजन होगा कि नहीं होगा ये तो सिर्फ एक ही इंसान बता सकता है, वो है व्लादिमीर पुतिन। अब वो व्लादिमीर पुतिन को बेटर पता है। अब अभी फिलहाल तो चिंता है, अभी अमेरिका को भी चिंता है, जर्मनी को भी चिंता है, फ्रांस को भी चिंता है, because already जैसे कि बात हमने पहले भी डिस्कस करी है कि यूक्रेन में काफ़ी सारे जो रशियन ट्रूप्स हैं वो डिप्लॉयड हैं, और अगर व्लादिमीर पुतिन चाहें तो आज ही यूक्रेन को इन्वेड कर सकते हैं। तो व्लादिमीर पुतिन वैसे भी बहुत बोल्ड है, वो वैसे भी इतनी परवाह नहीं करते हैं। और अक्सर अब ये भी बात है कि न्यूज़ में आ रही है कि जो बाइडन जो है, जो बाइडन इतने स्ट्रांग नहीं है कि वो पुतिन को टक्कर दे सके। अमेरिका आज वो अमेरिका नहीं है जो रोनाल्ड रेगन के टाइम पे था, ठीक है, या रिचर्ड निक्सन के टाइम पे था, तो वो आज वो हे डे नहीं है अमेरिका का। तो ये भी बातें आती हैं न्यूज़पेपर्स में कि अगर व्लादिमीर पुतिन इन्वेड कर भी ले यूक्रेन को तो अमेरिका कुछ नहीं कर पाएगा। आफ्टर ऑल ये हमने कल भी डिस्कस किया था कि 2014 में जब क्रीमिया पेनिनसुला को एनेक्स किया था, जो कि यूक्रेन का ही पार्ट था, तो भी क्या कर लिया था अमेरिका ने, कुछ भी नहीं किया था। अब यहां पे बात आती है कि चलो यार इंडिया के लिए क्या स्टेक पे है। अब हैरानगी की बात यह है कि भी इंडिया कहां पे और यूक्रेन कहां पे। तो यहां पे माइंड में ये सवाल आता है कि इंडिया और यूक्रेन का यहां पे क्या रिलेशन आ गया कि यूक्रेन पे अगर रशिया अटैक करता है, इन्वेड करता है, तो हमको क्या सिरदर्दी है, हमारी नींद क्यों खराब हो। तो यही बात यहां पे इस आर्टिकल में डिस्कस करेगी, जिसको हम डिटेल में इसको एनालाइज करते हैं। देखिए, अगर आज के टाइम पर रशिया कोई मिलिट्री एक्शन लेता है यूक्रेन के ऊपर, इन्वेड करता है, ये तो देखिए व्लादिमीर पुतिन ही बता सकते हैं और तो कोई नहीं बता सकता। तो ये जो इंडिया के जो रिलेशंस हैं, इंडिया के जो, आ, जो अगर रिलेशंस की बात करें अमेरिका के साथ, चाइना के साथ, यूरोप के साथ और इवन यूक्रेन के साथ, वो बड़े चैलेंजिंग हो सकते हैं। सबसे पहली बात, अगर रशिया यूक्रेन पे अटैक करता है तो रशिया को भी किसी ना किसी की तो सपोर्ट मिल रही होगी आज के टाइम पे। अब रशिया को अमेरिका तो सपोर्ट करेगा नहीं कि भाई तू यूक्रेन पे अटैक कर, ना रशिया को ब्राजील सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो ब्राजील अर्जेंटीना की सपोर्ट तो रशिया नहीं मांग रहा, लेकिन चाइना, because China और रशिया की दोस्ती बहुत ज्यादा स्ट्रांग है आज के टाइम पे, तो रशिया को पता है कि भाई अगर आज मैं कोई ऐसा कदम उठाता हूं तो मेरे साथ चाइना खड़ा हुआ है कंधे से कंधा मिला के, और जितना रशिया और चाइना नजदीक जाएंगे उतना इंडिया का जो इंटरेस्ट है, जो हमारे जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है, वो वहां पे हार्म होंगे, ठीक है। Now because China will give more diplomatic support to Russia, this will definitely hinder Delhi's interest in preventing a further deepening of Russia's ties with China. Now, अभी आज के टाइम में जैसे मैंने बोला कि रशिया बहुत ज्यादा नजदीक है चाइना के साथ, now this becomes very problematic for India, खास करके जब इंडिया ट्रेडिशनली भी और काफी समय से भी डिपेंडेंट है रशिया के मिलिट्री सप्लाईज के ऊपर। चलो आज के टाइम पे हम अमेरिका से, इसराइल से भी बहुत इंपोर्ट करते हैं, लेकिन हमारी जो डिपेंडेंसी है <coughs> रशिया के ऊपर या फॉर्मर सोवियत यूनियन के ऊपर, वो हमेशा से काफी रही है। अब यहां पे इतिहास गवाह इस बात का, थोड़ा हिस्ट्री का एक इंसिडेंट सामने यहाँ पे आ जाता है। जब क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुए थे 1962 में, तो that was a very sensitive flash point during the cold war era. तो यानी कि वो बहुत एक इतना सेंसिटिव पॉइंट था कि न्यूक्लियर वॉर तक छिड़ सकती थी बिटवीन अमेरिका एंड रशिया, ठीक है। तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के टाइम पे भी सोवियत को सपोर्ट मिली थी चाइना से, सोवियत ने सपोर्ट सीक करी थी फ्रॉम कम्युनिस्ट चाइना।
और उसी वक्त तो दोस्तों क्यूबन मिसाइल क्राइसिस जो 1962 में हुआ था, तो ये अक्टूबर से नवंबर 1962 में चला था और ठीक उसी वक्त, ठीक उसी वक्त इंडिया की लड़ाई चल रही थी चाइना के साथ, ठीक है। सो, इसको क्यूबन मिसाइल क्राइसिस को अक्टूबर क्राइसिस भी कहते हैं बाय द वे। सो उसी वक्त हमारी लड़ाई चल रही थी चाइना के साथ, और क्योंकि चाइना ने सोवियत को सपोर्ट किया था क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में, तो उस, तो रेसिप्रोकेट करने के लिए सोवियत्स ने भी चाइना को सपोर्ट किया था। और ट्रेडिशनली जैसे कि आपको पता है कि नेहरू जी के टाइम से इंडिया जो है बहुत ट्रेडिशनली अलाइड, अलाइड था towards the Soviet Union. Now this disturbed the equation specially at a time when India and China were at war with each other. तो ये क्या फिर से रिपीट होगा, ये बात की यहाँ पे चिंता आई है। इसी करके यहाँ पे something is at definitely at stake for India. Now अब अगर आइडलिस्टिकली अगर अज्यूम करें कि यूएस रशिया के बीच में बहुत अच्छी दोस्ती होती है, तो ये तो वैसे अभी तो इंपॉसिबल है, लेकिन what will the friendship between USA and Russia mean for India? देखिए <coughs> पिछले साल New Delhi welcomed the summit which happened between Biden, Joe Biden and Vladimir Putin. आज के टाइम पे अगर आइडलिस्टिकली बात करूं, वैसे तो बहुत रियलिस्टिकली तो बात नहीं हो सकती है, अगर किसी किस्म का अगर अच्छा फ्रेंडली रिलेशन होता है रशिया और यूएसए के बीच में, तो that is in India's long term interest. क्यों? क्योंकि इंडिया यूएसए का भी अच्छा दोस्त है, इंडिया रशिया का बहुत सालों से इतना पुराना दोस्त है, ठीक है, दोनों ही इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम डिफेंस डील्स की बात करें, ट्रेड की बात करें, तो अगर, अगर हमारे दोनों दोस्त जो कि वैसे एक दूसरे के दुश्मन है, अगर वो दोस्त बन जाएं तो इससे चाइना भी कमजोर पड़ेगा। तो हमारे लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव में है कि यूएसए और रशिया फ्रेंड्स बने और एमिकेबली, बहुत पीसफुली इस जो क्राइसिस में, यूक्रेन का जो क्राइसिस चल रहा है, इसका कोई डिप्लोमेटिक सोल्यूशन निकाल सके। अगर ऐसा नहीं होता, यानी कि अगर रशिया अभी जो लग रहा है कि इन्वेड कभी भी यूक्रेन पे कर सकता है, now this will obviously you know जो डिफरेंस होगा अमेरिका और रशिया के बीच में वो और बढ़ जाएगा, ठीक है, बिकॉज ऑब्वियसली रशिया चैलेंज करना चाह रहा है यूएस का ये जो, जो नेटो का, बिकॉज यूएस लेड नेटो का ये जो एम्बिशन है कि भी मैं नेटो अपना ईस्टवर्ड एक्सपेंशन और ज्यादा करे, इसको लेके भी हमने कल डिस्कस किया था एडिटोरियल में। तो अगर तो रशिया इस बात को चैलेंज करने के लिए यूक्रेन पे इन्वेड करता है, तो डेफिनेटली जो गैप है बिटवीन अमेरिका और रशिया वो और बढ़ जाएगा। तो किसी किस्म की जो रिप्रोचमेंट है between the West and Russia, उसके चांसेस बहुत कम होंगे। Now this can complicate India's efforts, this can complicate matters for the Indian foreign policy to maintain a very delicate balance between USA, between Europe and Russia. ठीक है, तो ये डेलिकेट बैलेंस बहुत मुश्किल है इंडिया के लिए मेंटेन करना कि एक तरफ हम एस फोर हंड्रेड मिसाइल्स मंगवा रहे हैं रशिया से, दूसरी तरफ हमको कैटसा का जो सैंक्शन का खतरा है वो भी है कि जी यूएस हमारे ऊपर कैटसा सैंक्शन ना लगा दे। चलो यूएस ने वो वेव ऑफ करने की बात कर दी है, लेकिन सवाल ये उठता है कि कब तक हम ये डेलिकेट बैलेंस बनाते रहेंगे। द पावर ऑफ साइलेंस। देखिए, जब क्रीमिया को अनेक्स किया था 2014 में, रशिया ने जब क्रीमिया को अनेक्स किया था यूक्रेन से, तब इंडिया ने ना ही इस एनेक्सेशन के बारे कुछ बोला था, ना ही कुछ विरोध किया था। इंडिया चुप था, साइलेंट था।
अब silence can also reveal many things, ठीक है। अगर आज भी इंडिया साइलेंट रहता है तो रशिया ने 2014 में भी इंडिया के साइलेंस को एक सपोर्ट ही माना था, इंडोर्समेंट मानी थी रशिया के एक्शंस को। और अगर आज भी अगर इंडिया चुप रहता है कि अगर रशिया यूक्रेन को इन्वेड करता है तो आज भी इंडिया की जो चुप्पी है, जो साइलेंस है, उसको रशिया एक तरह से अपनी सपोर्ट मानेगा, ठीक है। Now even as Moscow might seek support from Delhi, it will sell India's silence as an endorsement. It will tell that look, India तो कुछ नहीं बोल रहा है, यानी कि इंडिया हमारे साथ है, ठीक है। लेकिन अगर इंडिया चुप रहता है तो definitely that will disturb the equations India has with European Union, with America. देखिए इंटरनेशनल रिलेशंस में ना जो चीजें दिखती हैं वो होती नहीं है और जो होती हैं वो दिखती नहीं है। तो यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होती हैं चीजें, बहुत कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। इंटरनेशनल रिलेशंस इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है कि समझ के बाहर होता है कि, कि हो क्या रहा है। तो अब यहां पे इंडिया अपने रिलेशंस यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के साथ भी डिस्टर्ब कर सकता है अगर वो चुप रहे in the face of an invasion by Russia over Ukraine. क्यों? बिकॉज अगर इंडिया और यूरोपियन यूनियन की बात करें तो देखिए अब India UK free trade agreement की बात हो रही है, India EU free trade agreement की बात हो रही है, इंडिया और यूएसए की दोस्ती तो आपको पता है कितनी ज्यादा स्ट्रांग है, इंडो पैसिफिक में यूएस कितना सपोर्टिव है इंडिया के साथ in terms of containing the rise of China, pivot to the Indo Pacific region, तो यूएसए इंडिया को अपना पिवट देखता है to the Indo Pacific region. और अभी हाल ही में चलो हमने एस फोर हंड्रेड मिसाइल्स मंगाए रशिया से, लेकिन खतरा था कैटसा सैंक्शंस का, तो लेकिन कैटसा सैंक्शंस को भी वेव ऑफ करने की बात कही कुछ सेनेटर्स ने अमेरिका में कि भाई इंडिया को एक स्पेशल केस मान के उनके ऊपर ये कैटसा सैंक्शंस ना लगाएं। तो ये अभी तक तो सही है, लेकिन अगर अभी इंडिया फिर चुप रहता है तो इसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, ये देखने वाली बात है। Geopolitical apprehensions, now deteriorating situation in Europe. देखिए अब अमेरिका का फोकस अफगानिस्तान से सेंट्रल एशिया से शिफ्ट होकर इंडो पैसिफिक में आ गया, तो क्वाड, ऑकस, ये सब चीजें हम देख रहे हैं। आज अगर यूक्रेन में कुछ होता है तो अमेरिका का फोकस, क्योंकि अमेरिका नेटो का देखिए बहुत सिग्निफिकेंट मेंबर है, ठीक है, आफ्टर ऑल नेटो का जो पूरा बजट है वो तो अमेरिका ही चेक्स काट के देता है। तो अगर यूक्रेन में कुछ ऐसा होता है तो आज अमेरिका की टेंशन कहां पे जाएगी? तो आज अमेरिका की टेंशन यूरोप में जाएगी, ईस्टर्न यूरोप में जाएगी। तो ये इंडिया के लिए अच्छा नहीं है, बिकॉज अगर अमेरिका की टेंशन इंडो पैसिफिक से शिफ्ट अवे होती है तो फिर यहां पे इंडिया को प्रॉब्लम ये आएगी कि अभी तक तो अमेरिका इंडिया को सपोर्ट कर रहा था in terms of containing the rise of China, कि चाइना को कैसे कंटेन किया जाए, but this will not be good for India's long term interest अगर America shifts the focus away from Indo Pacific, ठीक है। What more can be detrimental in order to focus on the Russian challenge अगर European Union wants to stabilize the ties with China, because अभी चाइना तो सपोर्ट करेगा रशिया को, ठीक है। अभी आज के टाइम पे रशिया का कोई दोस्त अगर है, कोई बहुत अगर कोई दोस्त जो मैटर करता है रशिया को, तो वो चाइना ही है, ठीक है। और चाइना की फ्रेंडशिप के कारण, चाइना के भरोसे के कारण रशिया इस तरह के असर्टिव एक्शंस ले रहा है कि ठीक है अभी चाइना तो मेरे साथ खड़ा हुआ है, तो व्लादिमीर पुतिन इस करके आगे पंगे ले रहा है।
तो अब बात यह आती है कि अगर ऐसा कुछ इक्वेशन होती है तो यहां पे यूरोपियन यूनियन भी चाहेगा कि कैसे वो चाइना के साथ रिलेशन स्टेबलाइज कर सके ताकि किसी किस्म से रशिया को कंटेन किया जा सके। बिकॉज फिर हो सकता है कि चाइना रशिया को समझाए कि भाई आप अपना अग्रेशन यूक्रेन में, ईस्टर्न यूरोप में थोड़ा कम करिए कि हमारे जो यूरोपियन यूनियन पार्टनर्स है वो थोड़ा इस बात से डिस्टर्ब हो रहे हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है ना, who will have the last laugh? अगर यूरोपियन यूनियन सीक आउट करता है चाइना के साथ, अगर यूरोपियन यूनियन चाइना को कहता है कि भाई आप एक पीस ब्रोकर बनिए, now China will have the last laugh. This is not good for India's long term strategic interest. तो China would benefit from this झगड़ा between the West, the European Union and Russia. तो द लास्ट लाफ जिसको मिलेगा वो चाइना होगा, which is not at all a healthy sign for India. So अंत में एक ही लाइन में अगर बात करें तो India must hope for a diplomatic solution to this crisis. ये क्राइसिस ज्यादा एग्रीवेट ना हो, डिप्लोमेटिकली इस इशू को रिजॉल्व किया जा सके। अगर ये क्राइसिस बढ़ जाता है तो इंडिया बहुत एक डिफिकल्ट पोजीशन में होगा कि कैसे वो नेविगेट कर पाएगा, वो डेलिकेट बैलेंसिंग कैसे कर पाएगा with China, with Russia, with America on one hand and with the European Union on one hand. चलिए, तो क्वेश्चन इस एडिटोरियल में से क्या बनता है? International relations must not be viewed as black and white. In context of the geopolitical complexities arising out of a likely conflict between Russia and America over Ukraine, elaborate the complications which might emerge for India. So दोस्तों, आज के ये दो एडिटोरियल्स थे, तो दो एडिटोरियल से हमने इसको कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस किया। उम्मीद करता हूं कि आपको एडिटोरियल समझ आए होंगे। तो दोस्तों, जाने से पहले बस वही आपको मैं बताना चाहता हूं कि हमारे क्रैश कोर्सेज चल रहे हैं, प्रीलिम्स पास में है, तो I am sure आप अपनी रिवीजन कर रहे होंगे। तो अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, ये क्रैश कोर्सेज को अवेल करना चाहते हैं, अगर आप अपने current affairs को या अपने स्टैटिक जीएस के सिलेबस को और पॉलिश करना चाहते हैं, तो फोन उठाइए और इस पर नंबर करिए, इस पर कॉल करिए। और अगर आप वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो वेबसाइट पे विजिट करके भी आप इन कोर्सेज के बारे में डिटेल में जान सकते हैं और उस पर एनरोल कर सकते हैं। सो, दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल और एडिटोरियल्स के साथ। तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, Jai Hind.